कि अब्सकेश कि नहीं कर च नहीं कि अम्मोश्या की रात में जवाने लुगा इता जी और माता जी श्रीश अंपडा की दिवरीवत गिश्टी परिश्ण हो राशिक अमसा नेराना श्रीमन नारण के वाई रखागे हैं हमारे कुल पुरोहित में रखा। जनु के शबे से ही मैं बहुत भोला भाला था। मता जी करती थी इसलिए सबी लोग तुमको भोला नाथ के नाम से पुकारते थे। बजपन से ही मैं इता जी के साथ धार्मिक महत्सरों में जाता। पिता जी श्राइन साम को फुर्षी कि तरमाइब आदिशे अंतरत। और कहीं महाभारत आदिशे अंतरत पुझे सुनाते थे। बजपन में मेरा ऐसा संस्कार हो गया कि तुर्शिक द्रमाण पड़कर घंतोर होता था यहां तब कि उनकाश्वक्न में दर्शन यह होता था इस स्कूल में पड़ते समय मैं अपने क्लास में स्वबदा पथम याद्वितिय होता था बिशेश करके हाई स्कूल में एक मिल पाँच मिल इत्यादी की धोड में लॉंग जंप में हाई जंप सैकिलिंग रेश नौका चालंग आधी में में पथम आता था संस्कृत संगीत में भाग लेता था और संस्कृत में डिवेग में भाग लेता था भागवत बक्ता मेरे खुल गुरु का मेरे प्रती अत्तर्त स्नेव और मेरी श्यवाउं से 32 हो गया इसका मेरे जीवन में बहुत ही प्रभाव बड़ता धिरी-धिरे क्रिश्गे बक्ती की ओध मेरी हुची होती गई एक समय सुन्स्क्रिट टिवेग में प्रखम आने भर पुरश्कार में एक निम्बार वैश्नव आचार्ज का जीवन चैनुक्र और उपदेश की उस्तप पुरश्कार के लुट में गिलिए। उनका वैश्नव चिक आचार्ज ब्यवहार और हरिनाम के प्रती अक्चन्त आर्शक्ति उनका पठोर भक्ती शाधूर को पढ़कर हरिनाम में भी मेरी अबुरुची पुपन्न होने लिए। हाई स्कूल में पठतिक शमय हिस्ट्री में बहुत रुची थी। इतिहास के तुस्तप्त में सीचेतन्य महापुण के विषय में श्रंची बीबरन पढ़कर और उनका घुंगरादू और लंबे-लंबे बादों को देखकर और कृतन का आवेश देखकर मेरे जीवर पर भी के कारण हाई स्कूल छोड़ने के बाद ही बीना प्रयास के ही पुलिस डीपार्ट्मेंट में मुझे परख लिया ले नौकरी करने के तिन वर्श बाद भूश शी गोड़िय पेतांत समीती नवदीद की तरफ से प्रपुज्यचर्ण शीशे मरक्मानंद ब्रम्हचारी जी दस बारह जबों की एक टोली पाइटी मेरे सर्विस करने के स्थान पर आए थी शाहत गंजनाम के स्थान पर पुलिश ऑपसर डीप्टी सुपरिंटेंडेंड भंगाली थे और बड़े धार्मिक चित्वित्ती गे थे उनके घर में साथ दीन तक प्रहलाचरित्र का अगलाच भी जानता था तौबनी में उहां पर बैठा होता और मेरे सब्धा के कान उप्यरबाद से नरुतमा नंद प्रहचारी जी का मेरे उपर में बहुती श्मेट होगी और चार पाट देन तक प्रबचन के बार में खाना पीना छोड़ता के भी रात भार बैठ तके देशन शाज से ब्रॉयक्ती पस्ठिक होगी जोगी जोड़ता तो या अप्भर में लिया गोई से वन सिद्हाम नर्दी के अपनी गोजी के पास में नहीं चला गए कि जिसमें में रात में बार्वजे नोगिप धाम रेड़े स्टेशन पर आया तो मैंने सोचा जिसे वहां काठ पता में जानता नहीं मैं कैसे आश्रम में जाओ और रात में भी किसी से कड़ से पुछुँए किन्तु देखा जी गुरुजी ने जान करके माजर कैसे जान गया और पुछेबाद भामन महाराजी कोई लाइट के साथ में मुझे द्रूमन करके लाने के लिए भीज़ती है मठ में आ गया नवदीप धाम पर इक्रमा कुझे बाई थी और में रुठा बर्तन माजरने लगा बिना किसी की कहांचेशी और वहां कि सब सेवाये में महां पर करना आपके लिए उस समय में परिक्रमा के बाद मेरी घरी नाम और इच्छा गुनों एक साथ कुछ दूने के पस्चा गुरुजी मेरी सेवास प्रसंग होगा और हरीकथा सोंड में उची देखका उन्होंने अपनी व्यक्तिवत सेवा ने उन्हां में रख लुए मैं देले देले मुकी रुष्कुदी बनाने लगा परपड़े भी जोने लगा और उन्होंकी हरीकथा सोमने लगा मुझे ये ये जन एड़ा दो जो उनी शाफ सर्था झाल